हेलो दोस्तों, मैं Dr.Vikas More। तो कुछ दिन पहले की बात है, मुझे एक कॉल आया था, रात के साढ़े दस बज गए थे। डॉक्टर साहब प्लीज़ आप थोड़ी देर के लिए रुकिए, हम आ ही रहे हैं। क्या हुआ? तो बोले मेरे बेटे के मोशन से ब्लड आ रहा है, तो आप प्लीज़ पाँच मिनट के लिए रुकिए, हम आते हैं। बोला ठीक है आप आ जाइए। मैंने वेट किया, आके मैंने देखा तो सही में उनके बच्चे के स्टूल से थोड़ा रेड ब्लड दिख रहा था। मैंने उनको पूछा क्या बच्चे को काफ़ी हार्ड स्टूल हुआ था? बोले हाँ, ये हार्ड स्टूल उनको तकरीबन एक साल से हो रहा है और पहले ये तकलीफ़ नहीं थी, लेकिन अभी वो तकरीबन चार साल का हुआ है। जब से एक दो साल का, एक दो साल में तकलीफ़ स्टार्ट हुई है। बहुत सारे हमने मेडिसिन ट्राई की है, लेकिन ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है। आ, मैंने कुछ उनको मेडिसिन दिए, कुछ इंस्ट्रक्शन दिए और अभी वो मेरे साथ फॉलो कर रहे हैं। ये जो प्रॉब्लम है constipation का, ये पिछले दस पंद्रह साल से मैं जो देख रहा हूँ, ये हर साल बढ़ते जा रहा है। और ऐसा क्या चीज़ है कि ये क्यों इसका इंसिडेंस बढ़ते जा रहा है, इसके बारे में हमने सोचना चाहिए। क्या हमका खाने का तरीका बदल गया है या हमारी लाइफस्टाइल चेंज हो गई है? और ये प्रॉब्लम पहले सिर्फ बूढ़े लोगों में था, फिर एडल्ट्स में आया, अभी बच्चों में बहुत कॉमन हो गया है। तो हमें ये समझना चाहिए कि constipation होता क्यों है। हमें पता है कि हम खाना खाते हैं, खाना खा खाना खाने के बाद हमारे स्टमक में आता है, फिर हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है, छोटी आंतें, फिर आता है लार्ज इंटेस्टाइन और फिर बाद में मोशन हमें पास होता है। इस प्रोसीजर को तकरीबन किसी को दो चार घंटा लगता है, किसी को दो चार दिन भी लगता है। ऐसा क्यों होता है? जब तक हमारी जो स्मॉल इंटेस्टाइन है तब तक हमारा फूड लिक्विड स्टेट में रहता है या सेमी सॉलिड स्टेट में रहता है, लेकिन जैसे ही ये जो फूड वेस्ट है ये जब हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में आता है तो वहाँ पर हमारा जो बड़ा बड़ी आंतें या लार्ज इंटेस्टाइन है उसमें का वाटर एब्सॉर्ब करना चालू कर देती है। तो जितना ज़्यादा वक्त वो फूड लार्ज इंटेस्टाइन में रहेगा उतना वो हार्ड बनते जाएगा। तो हमें इसलिए खाने के बारे में इतना अलर्ट होना चाहिए कि जो खाना इस तरह से हो कि स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में जाए और फटाफट वो मोशन होके बाहर निकल जाए। लेकिन जो खाने का हमारा आजकल का तरीका है या बच्चों का खाने का तरीका है वो इस तरह से हो गया है कि जो फूड स्टक हो जाता है, फूड बहुत स्लोली आगे मूव करता है और इसलिए बॉडी उसमें से पूरा वाटर निकाल लेती है और स्टूल बहुत हार्ड बनता है। ये हो गई पहली बात जो है मोशन ऑफ द फूड, यानी जो फूड का जो कंटेंट है वो ठीक नहीं है। दूसरी बात है जो हमारी कमर है या पेल्विस है उसमें कुछ मसल्स होते हैं।
जैसे प्यूबोरेक्टलिस मसल या एनल मसल, ये मसल वहाँ पर एक एंगल क्रिएट करती है जो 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 स्टूल बनता है उसको बाहर निकालने के लिए हेल्प करती है। तो अक्सर मैं देखता हूँ जिन बच्चों को हार्ड मोशन होता है, या तो वो खड़ा रह के मोशन करते हैं, या पूरा ज़मीन पे बैठ के मोशन करते हैं, या फिर सो के मोशन करते हैं, या फिर जो स्क्वाटिंग पोजिशन है टॉयलेट सीट के ऊपर वो ठीक से नहीं करते हैं। उससे ये होता ये है कि जो बॉडी का जो एंगल होना चाहिए एटलीस्ट 45 डिग्री का एंगल, वो नहीं बनता है और मोशन अंदर स्टक हो जाता है और नीचे नहीं आता है। और जितना ज़्यादा अंदर रहेगा उतना बॉडी उसका वाटर निकालेगी उसका और हार्ड बना देगी। तो ये हो गया angle angle of the toilet seat. उसके बाद है टाइम। बच्चे आजकल टॉयलेट में हार्डली मुश्किल से पाँच या दस मिनट भी बैठते नहीं टॉयलेट सीट के ऊपर। उनको ज़रा भी कुछ टॉयलेट आई, बैठेंगे, थोड़ा सा मोशन पास करेंगे और फिर भाग जाएंगे और आधा मोशन पेट में रहेगा। और फिर वो क्या होता है, उसमें का वाटर निकालने के बाद वो फिर से हार्ड बनता है। नेक्स्ट टाइम जब करेगा तो उसका हार्ड स्टूल होगा और तकलीफ़ होगी। तो हमें ये देखना चाहिए कि क्या बच्चा एडिक्वेटली 10 से 15 मिनट टॉयलेट सीट पर बैठ भी रहा है या नहीं बैठ रहा है। इसके लिए हमने बाकायदा उनको टॉयलेट ट्रेनिंग करनी चाहिए, घड़ी लगा के उनको 10 से 15 मिनट टॉयलेट सीट पर बैठाना चाहिए, तभी वो मोशन ठीक से साफ़ कर पाएंगे। एक बात मैं बताना आपको भूल गया कि बच्चों के पैर बहुत बार टॉयलेट सीट पे नीचे ज़मीन तक पहुंचते नहीं, इसलिए वो खुद को स्ट्रेन या प्रेशर नहीं दे पाते। तो अगर आपके पास वेस्टर्न टॉयलेट है तो आप बच्चे के पैर के नीचे एक स्टूल दीजिए जिससे एंगल बनेगा। अगर आपके पास इंडियन टॉयलेट है तो बहुत अच्छा है, क्योंकि उसका अच्छा स्क्वाटिंग पोजिशन बनता है और बच्चा अच्छे से प्रेशर देता है। तो इंडियन टॉयलेट सीट्स में ज़्यादा तकलीफ नहीं होती है, मोशन पास ठीक से होता है। लेकिन अगर वेस्टर्न टॉयलेट है तो उसमें constipation होने का काफ़ी डर होता है। तो हमने बातें की किस चीज़ की, जो स्पीड ऑफ द फूड, उसके बाद एंगल ऑफ जो हमारा सिटिंग एंगल है, फिर टाइम। अभी जो मैंने पहली बात बताई कि जो स्पीड ऑफ द फूड है इंटेस्टाइन के अंदर, वो स्लो क्यों होता है, खाने की वजह से। तो हम खाना क्या क्या खा रहे हैं, बच्चे क्या खाना खा रहे हैं, बहुत ज़रूरी है। जिस खाने में जो फाइबर कंटेंट ज़्यादा रहेगा, एडिक्वेट मात्रा में रहेगा, वो फूड बहुत रैपिडली इंटेस्टाइन से मूव होता है और हार्ड नहीं बनता है। तो हमारे जो खाने के तौर तरीके हैं या खाने का जो कंटेंट है उसमें फाइबर के दो प्रकार होते हैं। एक तो होता है सोल्यूबल फाइबर और एक होता है इनसॉल्यूबल फाइबर। तो सोल्यूबल फाइबर किस चीज़ में होता है, जैसे कि है पेर है या फिर गवावा है, एवोकाडो है, स्वीट पोटैटो, ब्रोकोली, कैरेट और बीन्स है, ऐसे बहुत सारी चीज़ों में सोल्यूबल फाइबर हमको मिलता है। और ये सोल्यूबल फाइबर जब हम खाना खाते हैं तो पेट में जाके उसका जेल बनता है, थिक जेल बनता है। तो वो जेल क्या करता है कि जो हम एक्सेस ऑयल खाते हैं या फिर एक्सेस चीज़ें खाते हैं उसको भी ट्रैप कर लेता है। तो अननेसेसरी ऑयल को वो एब्सॉर्ब नहीं करने देता है और फूड को आगे मूव होने के लिए हेल्प करता है। और ये जो सोल्यूबल फाइबर हमारे जब लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है तो उसका फर्मेंटेशन होता है। आपको पता है कि फूड का फर्मेंटेशन हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में होता है, तो उससे बनते हैं स्मॉल फैटी एसिड जैसे ब्यूट्रिक एसिड। तो ये जो ब्यूट्रिक एसिड या जो अलग अलग एसिड्स है, फैटी एसिड्स है, ये हमारे बॉडी के बिल्टअप में काफ़ी हेल्प करते हैं। और जो इनसॉल्युबल फाइबर्स है, जैसे फॉर एग्जांपल आपका ग्रीन वेजिटेबल्स या कैबेज या होल ग्रेन्स, ब्राउन राइस, इसमें काफ़ी अधिक मात्रा में फाइबर कंटेंट होता है। और जो इनसॉल्युबल होता है वो एब्सॉर्ब नहीं होता है। इससे क्या होता है कि जब हम ये खाना खाते हैं तो फुलनेस होता है, तो इसलिए हम ग्रीन सलाद खाने के पहले खाते हैं तो पहले ही फुल लगता है हमें और खाना कम जाता है, वेट गेन होने के चांसेस कम होते हैं। तो बच्चों को हमने अगर वेट गेन बहुत हो रहा है तो ग्रीन सलाद खाने की आदत उन्हें लगानी चाहिए। जिनको कॉन्स्टिपेशन है उनको ग्रीन सलाद खाने की हैबिट ज़रूर लगानी चाहिए। अगर एप्पल का अगर खाना है तो कवर के साथ खाना चाहिए, नॉट क्योंकि एप्पल का कवर निकाल दिया तो उसका फाइबर कंटेंट काफ़ी कम होता है। अभी मैं ये चीज़ें पेरेंट्स को बहुत समझाता हूँ, लेकिन आजकल पेरेंट्स बच्चों के पैर में इतने अंधे हो चुके हैं कि अगर दो चार दिन मैं उनको बोलता हूँ कि उनको एक बीस पच्चीस दिन मिल्क मत पिलाइए और उनको बेकरी आइटम मत खिलाइए, तो ये बात मैं एक बार नहीं बहुत बार बोलता हूँ, लेकिन पेरेंट्स फॉलो नहीं करते। यानी कभी कभी मुझे गुस्सा भी आता है कि इतनी बार बताने के बाद फिर से वही मिस्टेक, यानी बच्चों को मैंने पिछले तीन चार दिन से नहीं दिया, रात को रोने लगा और उसको दूध पिला दिया। क्योंकि आपको पता है जिनको कॉन्स्टिपेशन है उनको अगर मिल्क दिया तो कॉन्स्टिपेशन बढ़ता है, इसलिए मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट हमने कम करनी चाहिए, बेकरी आइटम को बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। तो आ, जो दवाइयाँ भी आती है कॉन्स्टिपेशन रिलीफ करने की, जो सपोजिटरीज आती है, दवाइयाँ आती है, लेकिन उनका असर तभी होगा जो मैं अगर आपने जो मैंने आपको इंस्ट्रक्शन दी है अगर आपने उसको फॉलो किए तो। अगर आपने नहीं फॉलो किए तो आप जो मर्ज़ी दवाई दीजिए, जितने चाहे डॉक्टर चेंज करिए, ये प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व नहीं होगा। तो हमें क्या करना है, हाई फाइबर डाइट खाना है, बच्चों को एक्सरसाइज जैसे जंपिंग जैक है या फिर कुछ सूर्य नमस्कार है या अलग अलग फंक्शनल एक्सरसाइजेस है, अब्डोमिनल मसाज, बॉडी का मसाज भी कराना चाहिए बच्चों का, और काफ़ी अधिक मात्रा में पानी भी पीना चाहिए। अगर ये कुछ चीज़ें अगर हम फॉलो करेंगे तो बहुत बार दवाइयों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अभी आपको डिसाइड करना है कि आपके बच्चों को आपको हर महीने में, हर दो चार दो चार महीने में इस तरह की दवाइयाँ देनी है, या फिर एक ये सिंपल चीज़ है जो आपका फूड का स्टाइल है घर में, उसको आपको चेंज करना है। मैं ये चीज़ आप पे छोड़ता हूँ। बहुत सारे लोग इसको फॉलो करते हैं और बहुत सारे बच्चों में मैंने ये पाया है कि जो लोग इसको फॉलो करते हैं उनको वंडरफुल उसका रिजल्ट आया है। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.